Good evening friends, e-Pathshala के Youtube Channel पे मैं दीपक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग का जो इंग्लिश का पिछला जो क्लास हुआ था समरी के सेक्शन के अंतर्गत, तो उसमें हम लोग जो, अ, ट्वेल्थ क्लास का जो इंग्लिश बुक है तो उसमें मेन जो आपका प्रोज सेक्शन है, तो प्रोज सेक्शन के अंतर्गत लेसन 8 को हम लोग सीखे थे। लेसन 8 के समरी को हम लोग पिछले क्लास में डिस्कस किए थे और उस समरी का नाम क्या था भाई, तो उस समरी उस चैप्टर का नाम था मेन आपका how free is the press, और उसके बारे में हम लोग पिछले क्लास में पढ़े थे। देखिए, आज का जो हम लोग का वीडियो होने जा रहा है तो इसमें हम लोग जो अगला लेसन है, लेसन 9 जो है, जिसका नाम क्या है, TheEarth. तो TheEarth के बारे में हम लोग आज के वीडियो में पढ़ेंगे और इससे रिलेटेड जो भी चीज़ें होंगी, जो भी कॉन्सेप्ट होंगे, उसको हम लोग सीखेंगे। इसको अच्छे तरीके से आज हम लोग सीखेंगे ताकि एग्जाम में हम लोग को अच्छे तरीके से जो है याद रहे और हम लोग जो है उसको ठीक ढंग से लिख पाए वहाँ पे। ठीक है, तो चलिए आज के वीडियो को हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। देखो, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि ये समरी है और समरी किस लेसन का है, तो ये लेसन 9 का समरी है। लेसन का नाम क्या है, तो TheEarth, ठीक ना। अब देखो, इसको हम स्टार्ट करने से पहले आप लोग को बता देना चाहते हैं कि ये जो वीडियो हम लोग बना रहे हैं, तो वीडियो, ये जो वीडियो है ये आपका Science के students के लिए भी इम्पोर्टेंट है और Science के साथ साथ जो कॉमर्स या फिर Arts के students हैं तो उनके लिए भी ये वीडियो उतना ही इम्पोर्टेंट है जितने कि Science वालों के लिए। तो आप लोग इसको अपने जो भी मित्र हैं, चाहे वो Arts से पढ़ रहा हो या फिर Science से हो या फिर कॉमर्स से हो, तो उन सबके पास में आप इस वीडियो को अधिक से अधिक जो है शेयर करिए। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग मेन वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ध्यान दीजिए सब लोग, लेसन का नाम क्या है, TheEarth, ठीक ना। देखिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पेज आप लोग जैसा कि देख पा रहे हैं स्क्रीन पर खुल चुका है। देखिए कह रहा है कि TheEarth is a short and interesting story. क्या कह रहा है कि TheEarth जो है, TheEarth क्या है, तो एक शॉर्ट यानी कि लघु, छोटा सा, एंड इंटरेस्टिंग स्टोरी यानी कि एक इंटरेस्टिंग मीन्स होता है रोचक। तो कह रहा है कि TheEarth is a short and interesting story यानी कि TheEarth जो है वो एक छोटा यानी कि लघु एवं रोचक कथा है। स्टोरी मीन्स यहाँ पर क्या होगा, कहानी या फिर कथा, तो रोचक कहानी या फिर रोचक कथा है, समझ गए ना। आगे कह रहा है इसमें देखिए कि written by H E Bates. क्या कह रहा है कि written by H E Bates यानी कि जिसे किसके द्वारा लिखा गया है, तो एच ई बेट्स के द्वारा लिखा गया है। ये जो आपका पहला जो प्रश्न बनेगा यहाँ से यही बनेगा कि मतलब TheEarth जो है ये किसके द्वारा लिखा गया, इसके, अ, राइटर कौन है। तो इसके राइटर कौन है भाई, तो इसके राइटर मेन यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि इसके राइटर का नाम क्या है, एच ई बेट्स, ठीक ना। इसके राइटर का नाम क्या है, एच ई बेट्स नाम है, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं। कह रहा है कि इन दिस स्टोरी, यानी कि इस कहानी में, इस कहानी में द राइटर डिस्क्राइब्स, यानी कि लेखक जो है वो वर्णन करता है। क्या वर्णन करता है? तो देखिए the laziness of the parents, यानी कि जो भी पेरेंट्स होते हैं, जो माता पिता होते हैं, तो माता पिता के लेजीनेस यानी कि जो है आलस, आलसपन के बारे में यहाँ पर जो लेखक है वो वर्णन करता है। And the selfishness of their simple minded son, ठीक ना। और साथ ही साथ माता पिता के लेजीनेस के साथ साथ वो इस चैप्टर में किस चीज़ के बारे में वर्णन करते हैं, तो साथ ही साथ वो वर्णन करते हैं उनके एक सेल्फिश, मतलब उनके एक सिंपल माइंडेड, यानी कि जो एक भोला भाला, सिंपल माइंडेड मीन्स क्या होता है, भोला भाला होता है, तो उनके भोले भाले बेटे के सेल्फिशनेस यानी कि स्वार्थीपन जो होता है, सेल्फिशनेस मीन्स क्या होता है, स्वार्थीपन, तो उनके भोले भाले बेटे के स्वार्थीपन के बारे में भी इसमें लेखक वर्णन करता है, ठीक है। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि the selfishness of the of their simple minded son, यानी कि उनके सिंपल माइंडेड यानी कि भोले भाले बेटे के सेल्फिशनेस यानी कि जो मेन स्वार्थ जो है, तो स्वार्थ के बारे में, स्वार्थीपन के बारे में लेखक इसमें वर्णन करते हैं, ठीक है। आगे देखिए क्या कर रहे हैं, who drives them away from their home, ठीक ना। क्या कर रहा है, उनके बेटे के बारे में वर्णन करता है, उनके बेटे के स्वार्थ के बारे में कि उसने स्वार्थ के कारण जो है किस प्रकार से उनको drives them away from their home, ठीक ना, कि किस प्रकार से उसने अपने मित अपने माता पिता को क्या कर दिया, तो अपने माता पिता को अपने स्वार्थ के कारण अपने घर से बाहर निकाल दिया। तो वही कह रहा है कि who drives them away from their home, जिसने अपने माता पिता को या उन, उन्हें आ, उनके घर से क्या कर दिया, उनके घर से बाहर निकाल दिया, घर से भगा दिया, ठीक है। आगे देखिए क्या कर रहा है कि in this story, in this story यानी कि इस कहानी में, इस कहानी में कह रहा है कि Johnson was a tenant farmer. क्या कर रहा है कि जॉनसन जो है, जॉनसन एक टेनेंट फार्मर यानी कि एक क्या है, तो टेनेंट फार्मर, देखो टेनेंट फार्मर मीन्स होता है जो किराए पर खेती लेकर, खेत लेकर के और खेती करते हैं ना किसान, तो उनको टेनेंट फार्मर कहा जाता है, ठीक ना। अरे जो मतलब मनी बटाई पे जो खेती करता है ना, हम लोग कहते हैं ना अपने गांव में कि बटा बटैया पे खेती किया है, तो बटैया पे जो खेती होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मनी बटैया पे जो खेती होता है उसको क्या किया जाता है, उसको कहा जाता है जो खेती करने वाला होता है उसको टेनेंट फार्मर। जो मनी बटैया पे खेती करता है ना वो क्या कहते हैं हम लोग, उसी को कहते हैं टेनेंट फार्मर। तो उसी प्रकार से जो आपका यहाँ पर जो जॉनसन है, तो जॉनसन भी क्या है, जॉनसन भी एक प्रकार के टेनेंट फार्मर है, यानी कि बटाई, बटाईदार, बटाईदार है, ठीक ना। बटाईदार के रूप में जो खेती किया जाता है, किराए पर जो खेती किया जाता है, तो किराए पर खेती करने वाला एक किसान है, समझ गए ना।
आगे देखिए क्या कर रहा है कि he was keen hearted person, यानी कि जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जिसका नाम है क्या, जिसका नाम है जॉनसन। तो जॉनसन एक कीन हार्टेड पर्सन है। कीन हार्टेड पर्सन का मतलब क्या हुआ कि वो बहुत ही ज़्यादा दयालु है, ठीक ना। कीन हार्टेड मीन्स क्या होता है, दयालु होता है। तो जॉनसन क्या है, तो जॉनसन एक दयालु व्यक्ति है, ठीक ना। आगे देखो क्या कर रहा है, but he was, but he was very lazy, ठीक है ना। But he was very lazy, यानी कि लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा क्या है, आलसी है। कीन हार्टेड तो है लेकिन कीन हार्टेड होने के साथ साथ वो क्या है, वो बहुत ज़्यादा आलसी है, समझ गए ना। आगे देखिए क्या कर रहा है इसमें, आगे पढ़िए। कह रहा है कि he did not work hard, यानी कि वो कभी भी कठिन परिश्रम जो है, कभी भी मेहनत नहीं करता है। जो आप देख पा रहे हैं इसको, जो जॉनसन है, तो जॉनसन कभी भी ज़्यादा मेहनत नहीं करता है, ठीक ना। आगे देखिए, मेहनत नहीं करता है। अब देखो मेहनत नहीं करता है। आगे देख, आगे देखिए क्या कर रहा है कि he believed more in luck than work. समझिएगा बात को क्या कह रहा है। कह रहा है कि ही बिलीव्ड यानी कि वो विश्वास करता है किस चीज़ में, तो more in luck than work, यानी कि वह अपने लक, सॉरी, वह अपने आ, काम यानी कि कर्म से ज़्यादा जो है वो किस में विश्वास करता है, कर्म से ज़्यादा वो भाग्य में विश्वास करता है। वर्क मीन्स होता है यहाँ पे कर्म, और यहाँ पर आपका जो लक है, लक मीन्स क्या होता है, भाग्य, ठीक ना। तो कह रहा है कि he believed more in luck than work, यानी कि वह अपने कर्म से ज़्यादा, कर्म करने से ज़्यादा वो किस चीज़ में विश्वास करता है, तो कर्म करने से ज़्यादा जो है वो मेन यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि भाग्य में विश्वास करता है, किस्मत पे विश्वास करता है, ठीक है। आगे देखिए क्या कर रहा है, कह रहा है कि he had no land of his own, यानी कि उसका अपना कोई जमीन उमीन नहीं है, ठीक ना। क्या कर रहा है कि he had no land of his own, यानी कि उसका अपना कोई जमीन नहीं है, अपना कोई भूमि नहीं है, ठीक है ना। ही हैड रेंटेड लैंड, उसके पास कैसी जमीन है, तो उसके पास मेन यहाँ पर दिया है कि रेंटेड लैंड है, यानी कि किराए की जमीन है। उसके पास कैसी जमीन है, तो उसके पास अपना जमीन नहीं है, बल्कि उसके पास किराए की जमीन है, ठीक ना। आगे देखो क्या कर रहा है कि he had a simple minded son, यानी कि उसके, उसका क्या है, उसका एक भोला भाला एकदम बेटा है। सिंपल माइंडेड मीन्स, जैसा कि हम आपको पहले ही बताया कि सिंपल माइंडेड मीन्स क्या होता है, भोला भाला। तो उसका एक भोला भाला बेटा है, ठीक ना, नेम्ड बेंजी, जिसका नाम क्या है, तो जिसका नाम बेंजी है। तो बेंजी नाम का उसका क्या है, एक भोला भाला बेटा है, समझ गया ना। आगे देखो क्या कर रहा है कि he was worried about son, यानी कि वह अपने बेटे को लेकर के चिंता में रहता है, चिंतित रहता है। वरीड मीन्स क्या होता है, चिंतित रहना। तो वही कह रहा है कि he was worried about son, यानी कि वह अपने बेटे के बारे में चिंतित रहता है। आगे देखिए क्या कर रहा है कि on the advice of doctor, यानी कि डॉक्टर की सलाह पर। On the advice of doctor का मतलब क्या हुआ कि डॉक्टर की सलाह पर, डॉक्टर की सलाह पर। Johnson built a wire coop, यानी कि जॉनसन ने क्या किया, तो जॉनसन ने एक तार से जो है एक खांचा निर्मित करवाया। खांचा मीन्स मीन देखिए, जैसे मुर्गी पालन वगैरह करते हुए आप लोग देखे होंगे तो उसमें जो दरबा बनता है ना, तो उसी टाइप का मुर्गी का दरबा जो है तार से बना होता है। तो वही बोल रहा है कि वायर कूप यानी कि जो है तार से बना हुआ एक खांचा निर्मित करवाया। खांचा मतलब वही दरबा निर्मित करवाया, ठीक है, मुर्गी का दरबा। आगे देखिए क्या कह रहा है, in a corner of his farm, और ये कहाँ पर बनवाया, तो अपने खेत के एक कोने में जो है वो तार से निर्मित एक खांचे का निर्माण करवाया, समझ गया ना। आगे कह रहा है कि एंड और give him some hens to keep engaged in work, और उसे अपने बेटे को दे दिया और साथ ही के साथ गिव हिम सम हेंस, और साथ ही साथ अपने बेटे को उसने क्या दिया, तो अपने बेटे को उसने कुछ मुर्गियां खरीद करके दे दिया, ताकि उसका बेटा जो है क्या करे, to keep engaged in work, ताकि उसका बेटा जो है वो अपने काम में व्यस्त रहे। तो अपने बेटे को काम में व्यस्त रखने के लिए उसने क्या किया, उसने एक मुर्गी का दरबा बनवाया तार से अपने खेत के कोने में, और फिर क्या किया, उसमें जो है उसने कुछ मुर्गियों को खरीद करके अपने बेटे को दे दिया कि लो बेटा और यहाँ पे क्या करो, तुम मुर्गी पालन करो, समझ गए ना। अब देखो आगे क्या कर रहा है, कह रहा है कि Benji took interest in keeping hens. अब देखो बेंजी जो है, तो बेंजी के बारे में भी क्या करा कि बेंजी को भी मुर्गी पालने में जो है मन लग गया। बेंजी जो है, बेंजी जो है, बेंजी ने भी क्या किया, बेंजी ने भी आ, मुर्गी को पालने में बहुत ज़्यादा रुचि लिया, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लिया, समझ गए। आगे देखिए क्या कर रहा है, and knew all the tricks of the trade, और मुर्गियों के व्यापार का मैंने यहाँ पर देखा जाए तो कि मुर्गियों के व्यापार का वो सारा का सारा जो तरीका है वो जानता था, समझ गए ना। जो मेन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बेंजी को, तो बेंजी ने उसमें इंटरेस्ट लिया और धीरे धीरे उसने क्या किया, धीरे धीरे वो धीरे धीरे वो पूरा का पूरा जो भी मुर्गियों के व्यापार करने का जो भी तरीका होता है, ट्रेड का जो भी तरीका होता है, ट्रिक होता है, वो सारा का सारा ट्रिक जो है वो कौन सीख गया, वो बेंजी सीख गया, समझ गया ना। तो बेंजी के बारे में ही कहा जा रहा है कि बेंजी जो है, बेंजी को जब उसके पिता ने मुर्गियां ला करके दिया कि मुर्गी पालो, तो बेंजी क्या किया, बेंजी मुर्गी पालना शुरू किया, मुर्गी पालने में अपना इंटरेस्ट उसका जग गया और धीरे धीरे देखते देखते मुर्गियों के व्यापार का पूरा का पूरा ट्रिक जो है, पूरा का पूरा तरीका जो है वो धीरे धीरे क्या हो गया, सीख गया, जान गया, समझ गया ना। न्यू मीन्स क्या होता है कि जानना, जान गया। अब देखो क्या कह रहा है कि Johnson Johnson also opened a passbook for him. क्या कर रहा है कि जॉनसन ने उसके लिए क्या किया, उसके लिए एक पासबुक को भी खुलवाया, समझ गया ना। जॉनसन ने क्या किया, जॉनसन ने अपने बेटे बेंजी के लिए एक पासबुक खुलवाया, यानी कि एक अकाउंट खुलवाया, समझ गया ना। जैसे बैंक में हम लोग अकाउंट खुलवाते हैं ना, तो वैसे ही उसने क्या किया, अप, अपने बेटे बेंजी के लिए बैंक में एक अकाउंट खुलवाया, ठीक है।
To की टू कीप his money. और ये अकाउंट उसने क्यों खुलवाया? अपने बेटे के जो भी मनी है, जो उसका धन है, तो अपने पैसे को रखने के लिए उसने क्या किया, अपने पैसे को रखने के लिए उसने एक आ, मतलब आ, एक अकाउंट खुलवाया, एक पासबुक खुलवाया, समझ गया ना। तो वही कह रहा है कि open a passbook for him to keep his money, यानी कि उसने अपने बेटे के लिए एक पासबुक खुलवाया और ये पासबुक क्यों खुलवाया, ताकि उसका पैसा जो उसमें वो रख सके, ठीक है। आगे देखिए क्या कह रहा है कि Benji's parents had saved a lot of money. क्या कह रहा है कि बेंजी के जो पेरेंट्स हैं, यानी कि जॉनसन और उसकी वाइफ जो है, तो बेंजी के पेरेंट्स ने क्या किया, उसके लिए बहुत ज़्यादा जो है पैसा इकट्ठा कर दिया। Saved a lot of money means क्या होता है कि बेंजी के माता पिता ने क्या किया था, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पैसा जो है वो इकट्ठा करके, सेविंग करके और जमा करके, बचत करके वो रखे हुए थे, ठीक है, फॉर हिम, उसके लिए, यानी कि बेंजी के लिए। आगे देखिए क्या कर रहा है कि when they gave him the passbook, क्या कर रहा है कि when when they gave him the passbook, यानी कि जब उन्होंने उसे पासबुक दिया, यानी कि जब बेंजी के माता पिता ने उसे पासबुक दिया, समझ गए ना। पासबुक कौन दे रहा है, बेंजी के माता पिता, क्योंकि उसके पिता ने इन्हें अकाउंट खुलवाया था ना। तो वही कह रहा है कि जब बेंजी के माता पिता ने उसे पासबुक दिया, बेंजी को पासबुक दिया, ठीक है, तो आगे कह रहा है कि he did not say a word of gratitude. तो जब माता पिता ने उसे पासबुक दिया और उसमें पैसा भरा हुआ है, तो पासबुक को लेने के बाद में उसने एक भी शब्द अपने माता पिता को आभार के रूप में नहीं बोला कि धन्यवाद या फिर thanks, मैंने कुछ भी नहीं बोला कि मतलब आप लोग इतना ज़्यादा जो है पैसा डाल करके और मेरे को एक पासबुक दे रहे हैं तो इसके लिए हम आपको thanks बोल रहे हैं, मतलब धन्यवाद नहीं बोला। कोई भी एक जैसे कि आभार एक व्यक्त करना चाहिए अपने माता पिता के प्रति, तो ये जो है वो बेंजी ने नहीं किया, कुछ भी नहीं किया ऐसा, ठीक है। तो वही इसमें दिया है कि he did not say a word of gratitude, यानी कि उसने अपने माता पिता से आभार के रूप में जो है, धन्यवाद के रूप में कुछ भी शब्द जो है, एक भी शब्द नहीं बोला, ठीक ना। आगे कह रहा है कि ही ओपेंड द पासबुक, उसने पासबुक को खोला। बेंजी ने क्या किया, बेंजी ने पासबुक को खोला, ठीक ना। और खोलने के बाद में क्या कर रहा है कि लुक्ड एट द अमाउंट, और पासबुक को खोलने के बाद में उसने क्या किया, उसने अमाउंट को देखा, पैसे को देखा कि हम कितना रुपया रखा हुआ है, ठीक है। And put in his pocket, और उस पासबुक को उसने क्या किया, तो उस पासबुक को उसने अपने पॉकेट में रख लिया, ठीक है। इतना समझ में आ गया ना, उसने पॉकेट में क्या कर लिया, अपने पा, पासबुक को अपने पॉकेट में रख लिया। आगे कह रहा है कि Benji's parents did not feel good, और जब बेंजी ने ऐसा किया कि मतलब कि अब देखो, जब माता पिता मान लेते हैं कि आपको पासबुक दिए, पैसा उसमें डाल के दिए और आप ले करके आराम से रख लीजिएगा, तो स्वाभाविक सी बात है कि उनको थोड़ा सा दुख लगेगा कि देखो ना, एक भी शब्द जो है थोड़ा सा ये भी नहीं बोला कि बड़ा बढ़िया लागल है दिला हुआ था, ऐसा कुछ नहीं बोला है।
तो वहीं उसके माता पिता जब ऐसा देखे, उसके बिहेवियर को देखे, तो उनको काफ़ी ज़्यादा दुख हुआ, उनको अच्छा नहीं लगा कि ऐसा नहीं करना चाहिए था बेंजी को, और वाकई में ऐसा नहीं करना चाहिए, कम से कम एक थैंक्स तो बोल, बोल, बोल ही सकता था कि नहीं आप इतना ज़्यादा जो है अमाउंट हमको दिए हैं तो थैंक यू, ऐसा तो बोल सकता था। लेकिन ऐसा उसने कुछ भी नहीं किया। तो जब ऐसा नहीं किया तो उसके माता पिता जो है उनको अच्छा नहीं लगा कि इतना पैसा भी हम इसको दे दिए और कुछ भी जो है अच्छे तरीके से हम हमारे साथ बिहेव भी नहीं किया, ठीक ना, अच्छा बर्ताव भी नहीं किया, तो इसलिए उनको दुख लगा। आगे देखिए क्या कह रहा है कि when he silently put the passbook in his pocket, ठीक ना, क्या कह रहा है कि जब उसने, जब उसने साइलेंटली यानी कि जब उसने चुपचाप पासबुक को अपने जेब में रख लिया, पॉकेट में रख लिया, तो उसके माता पिता को अच्छा नहीं लगा, अच्छा फील नहीं हुआ, अच्छा महसूस नहीं हुआ, समझ गया ना। वहीं आगे कह रहा है कि when Benji knew the tricks, trick of the trade, यानी कि जब, जब बेंजी व्यापार करने का सारा का सारा तरीका सीख गया, जान गया, he began to earn money, तो वो जो है वो, अ, पैसा कमाना शुरू कर दिया। जब व्यापार करने का सारा तरीका सीख गया तो फिर वो क्या करने लगा, वो पैसा कमाने लगा, ठीक ना। आगे देखिए क्या कर रहा है कि he deposited, deposited a lot of money, यानी कि उसने बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जो धन है वो जमा कर दिया। डिपॉजिट में इसका होता है जमा करना, तो बहुत ज़्यादा धन जो है वो जमा कर दिया, ठीक ना, इन हिज अकाउंट, अपने अकाउंट में। तो अपने अकाउंट में उसने बहुत ज़्यादा जो है पैसा जमा कर दिया। आगे देखिए क्या कर रहा है कि when he started earning money, जब उसने पैसा कमाना शुरू किया, स्टार्टेड अर्निंग मनी मीन्स क्या होता है कि जब उसने पैसा कमाना शुरू किया, ही फॉरगेट्स हिज पेरेंट्स, तो जब पैसा कमाना शुरू किया तो उसने अपने माता पिता को वो भूल गया, ठीक ना। जब पैसा कमाना शुरू किया तो अपने माता पिता को वो भूल गया। आगे कह रहा है कि ही purchased the land from Sanders, और भूल करके क्या किया तो वो जो है उसने जो भी जमींदार थे, सैंडर्स मीन्स यहाँ पर क्या होगा, जमींदार, तो जमींदार जो है तो जमीन जमींदारों से उसने भूमि खरीदा, समझ लीजिए। देखिए उसके पिता जो है उसके पिता के पास में अपना कोई भी खेत उत नहीं था, लेकिन जो बेंजी है, बेंजी ने अपने व्यापार के दम पर पैसा कमा करके और खेत भी खरीद लिया, जमीन भी खरीद लिया, ठीक ना। तो वही कह रहा है कि land from sand, purchase the land from Sanders, यानी कि उसने जो भी जमींदार थे वहां के, तो उन जमींदारों से जमीन खरीदा, ठीक है, लैंड खरीदा। आगे कह रहा है कि when he was about forty, और जब वो चालीस वर्ष का हो गया, जब वो लगभग कितना, तो चालीस वर्ष का जब वो हो गया, तो कह रहा है कि he married Florence against the wishes of his parents, तो अपने माता पिता की मर्जी के बिना, against the wishes of parents means क्या हुआ कि अपने माता पिता के मर्जी के बिना, ठीक ना, तो अपने माता पिता के मर्जी के बिना ही मैरिड फ्लोरेंस, ठीक ना।
तो उसने फ्लोरेंस से शादी कर लिया। फ्लोरेंस एक लड़की है और उससे उसने क्या कर लिया, शादी कर लिया, जबकि उसके माता पिता नहीं चाहते थे कि वो फ्लोरेंस से शादी करे। तो माता पिता की मर्जी के बगैर जो है, माता माता पिता के मर्जी के विरुद्ध जो है उसने किससे शादी कर लिया, उसने फ्लोरेंस से शादी कर लिया। ठीक है, आगे देखिए क्या कर रहा है कि Florence was one of one of Benji's employees. देखिए क्या कर रहा है कि जो फ्लोरेंस है, तो फ्लोरेंस बेंजी के जो भी कर्मचारी थे ना, जो भी लोग उसके यहाँ काम करते थे, तो उन लोगों में से ही एक थी फ्लोरेंस। उसके यहाँ काम करती थी, उसके यहाँ जॉब करती थी। किसके यहाँ? तो बेंजी के यहाँ, ठीक ना। तो वही कह रहा है कि बेंजी की एम्प्लॉय थी, उसकी कर्मचारी थी, और उसी से बेंजी ने क्या कर लिया, आगे चल के शादी कर लिया। ठीक है, आगे देखिए क्या कर रहा है कि ग्रेजुअली, धीरे धीरे Benji become indifferent to his parents. धीरे धीरे जो है, धीरे धीरे बेंजी अपने माता पिता के प्रति क्या हो गया, उदासीन हो गया। धीरे धीरे बेंजी अपने माता पिता के प्रति उदासीन हो गया। आगे देखिए क्या कर रहा है, कह रहा है कि he did not treat his parents justly, ठीक ना। कह रहा है कि he did not treat his parents justly, और अपने माता पिता से वो ठीक से व्यवहार भी नहीं किया, ठीक ना, ठीक से व्यवहार भी नहीं करता था। ठीक है, धीरे धीरे वो अपने माता पिता के प्रति उदासीन हो गया शादी के बाद में, और माता पिता से अपना जो है ठीक से व्यवहार नहीं करता था, ठीक से बर्ताव नहीं करता था। वही बोल रहे हैं आगे कि he become so cruel that the drove them out of his home. कह रहा है कि he become so cruel that, यानी कि वो इतना ज़्यादा क्रूर हो गया, इतना ज़्यादा क्रूर हो गया वो कि the drove them out of his home, कि उसने अपने माता पिता को अपने घर से क्या कर दिया, बाहर निकाल दिया। वो इतना ज़्यादा क्रूर क्रूर हो गया कि उसने अपने माता पिता को क्या कर दिया, अपने माता पिता को अपने घर से बाहर निकाल दिया। ठीक है, आगे देखिए क्या कर रहा है कि दस, यानी कि इस प्रकार इन दिस स्टोरी, इस कहानी में वी हैड वी मतलब यहाँ पर हैड के जगह फाइंड भी लिख सकते हो आप। तो वी फाइंड दैट यानी कि हम पाते हैं कि a selfish and cunning son deceived his parents, यानी कि एक कनिंग यानी कि एक धूर्त एंड एक और एक सेल्फिश, ठीक ना, एक एक स्वार्थी एंड कनिंग यानी कि धूर्त, एक स्वार्थी और धूर्त जो एक बेटा है उसने डिसीव्ड हिज पेरेंट्स, यानी कि अपने माता पिता को क्या दिया, धोखा दिया। अपने उस माता पिता को धोखा दिया जिन्होंने अपनी जिंदगी की सारी कमाई जो है वो एक पासबुक में भर करके अकाउंट में जमा करके और उसको अपने पूरे संपत्ति को अपने बेटे को सौंप दिया। और उसने अपने माता पिता को अंत में क्या किया, अपने घर से बाहर निकाल दिया, यानी कि अपने माता पिता के साथ में क्या किया, बहुत ज़्यादा धोखा किया, ठीक है ना। तो उस चीज़ को इसमें दिखाया गया है कि किस तरह से एक बेटा जो है वो अपने माता पिता के साथ में धोखा किया और लास्ट में उनको अपने घर से बाहर निकाल दिया, ठीक है। आगे कह रहा है कि His parents and too much trust become, uh, became, uh, the reason of the tragedy of his parent, of the parents. और कह रहा है कि too much trust became the reason, यानी कि बहुत ही ज़्यादा, ज़रूरत से ज़्यादा विश्वास जो है वो कारण बनता है, कारण बनता है किस चीज़ का कारण बनता है, तो of the tragedy of the parents, यानी कि माता पिता के, माता पिता के ट्रेजेडी यानी कि उनके दुख का कारण बनता है। तो ज़रूरत से ज़्यादा अगर अपने मतलब माता, जो माता पिता थे वो, अ, बेंजी पे बहुत ज़्यादा भरोसा किए थे और वहीं उनके लास्ट में क्या बनता है, दुख का कारण बनता है। तो ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा जो वो दुख का कारण बनता है। और साथ ही साथ जो मेन यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बेंजी, तो बेंजी के द्वारा जो धोखा दिया गया अपने माता पिता को, तो वो भी क्या हुआ, वो भी उनके दुख का कारण बना। तो इस तरह से मेन हम लोग इस कहानी में क्या सीखे उसको एक छोटे से हम लोग और छोटे से फॉर्म में आपको शॉर्ट में बताते हैं। हम देखिए इस कहानी में हम लोग क्या सीखे कि यहाँ पर जो है एक किसान था और उस किसान का नाम क्या था, जॉनसन। जॉनसन का एक बेटा भी था। जॉनसन कैसा किसान था, तो जॉनसन एक ऐसा किसान था कि वो माने किराए पर खेत लेकर के और खेती करता था। और उसी का एक बेटा है जिसका नाम क्या है, बेंजी। और बेंजी क्या है, स्टार्टिंग में भोला भाला एकदम। बेंजी स्टार्टिंग में क्या है, शुरू शुरू में एकदम भोला भाला है। तो बेंजी जब भोला भाला है तो उसके पिता सोचते हैं कि आखिर इसकी ज़िंदगी कैसे पार लगेगी, या कैसे जो है अपनी ज़िंदगी पूरी करेगा। तो ये सोचते हुए उसके माता पिता जो जॉनसन है, तो जॉनसन जो उसके पिता है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसके लिए एक मुर्गी फार्म खोला, ठीक है ना, अपने खेत में जो किराए का खेत लिए हुए हैं, तो उसी खेत में उन्होंने क्या किया, एक मुर्गी फार्म खोला। और मुर्गी फार्म खोल के उसको उन्होंने अपने बेटे को सौंप दिया ताकि वो मुर्गियों को पालने में और मुर्गियों के व्यापार में अपने आप को बिजी रखे, अपने आप को व्यस्त रखे, ठीक है। लेकिन हुआ क्या कि जैसे जैसे जो उनका बेटा है बेंजी, तो जैसे जैसे वो मुर्गी के व्यापार का जो भी तरीका था वो जैसे जैसे सीखता गया, तो लास्ट में फिर जब उसके पिता देखे कि नहीं ये स्टेबल हो गया, ये अब कर सकता है, तो पिता ने क्या किया कि सोचा कि अब चलो, अब तो हम तो बूढ़े हो गए हैं, तो एक काम करते हैं कि सारा का सारा जो भी संपत्ति वगैरह है, तो एक काम करते हैं कि हम अपने बेटे के नाम ही कर देते हैं। और वो क्या करते हैं कि एक पासबुक लेते हैं, पासबुक में अपने जीवन में जितना भी वो पैसा धन कमाए थे वो सारा का सारा धन जो है क्या करते हैं उसमें जमा करके और अपने बेटे को दे देते हैं कि लो भाई तुम्हारे नाम से सारा का सारा पैसा हम जमा कर दिए हैं। और लास्ट में फिर बेटा क्या करता है, तो बेटा जो है अंत में जब शादी विवाह कर लेता है कुछ दिनों के बाद में अपनी, अपने माता पिता की मर्जी के बिना ही करता है ये भी शादी विवाह भी। और शादी विवाह करने के बाद में फिर लास्ट में क्या करता है, तो अंत में अपने माता पिता को ही क्या करता है, अपने माता पिता को घर से बाहर निकाल देता है। तो इस कहानी में सीखने को क्या मिला कि माता पिता जो है, माता पिता का जरूरत से ज़्यादा अपने बे-, बेटे पर विश्वास करना और बेटे के द्वारा धोखा दिया जाना अपने माता पिता को, वहीं उसके माता पिता के दुख का क्या बनता है, कारण बनता है। समझ गए ना। तो ये चीज़ मेन हम लोग को इस कहानी में सीखने को मिलता है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी को ये कहानी पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, समझ में आ गया हो सारी चीज़, तो आप वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ में अधिक से अधिक शेयर करिए ताकि और भी लोग जो हैं हमारे वीडियो से जुड़ सकें, ठीक है। और चलिए हम लोग फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आज की वीडियो को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। जय हिंद।